आज का जो लेक्चर है वो प्रकारवाद पर है और प्रकारवाद के जो इसमें योगदान है रेट ली ब्राउन का उस पर आज हम चर्चा करेंगे प्रकार बात को समझने से सबसे पहले हम जाने कि प्रकार शब्द का मतलब क्या है प्रकार का मतलब यहाँ पर functionism यूज़ करते हैं और function शब्द का अगर हम normal earth समझते हैं तो देखता है function के लिए हम यूज़ करते हैं उत्सर्व के रूप में status and role के रूप में यूज़ करता है function का function का next field ने तो website के रूप में भी occupation के रूप में भी किया है और mathematical earth में हम variable के रूप में भी जानते हैं function लेकिन हम यहाँ पर function का यूज़ कर रहे हैं वो हम यूज़ कर रहे हैं biological अर्थ में biological अर्थ में biological अर्थ का मतलब ऐसा function ऐसा प्रकार जो जैसे कि शरीर के विभिन और जब काम करते हैं तो शरीर के विवस्था को बनाए रखने के लिए करते हैं जैसे दिदने का function brain का function लंग का function उस सरके के विवस्था जो उसमें होती है वही चीज़ की साव्यव की जो कलपना है वह यहां पर समाज के संदर्व में रटली ब्राउन इसको एकसेप्ट करते हैं तो यहां पर biological अर्थ में हम इसको यहां पर यूज़ करते हैं जब रटली ब्रा का जुकाल था उसमें अधिकांश्रता यह स्थितिति की समाज की विवस्था को बनाए रखने के लिए समाज को जदमहत्व दिया जाने लगा क्योंकि व्यक्तिगत तौर पर सबके स्वार्थ की जहां पर चीज़ने आने लगती हैं तो समाज वहां पर विवस्थित नहीं ह उन्हें समाज को महत्व दिया यानि संपूनृता और होल को महत्व दिया अब इसकी कालपना के रहे हैं पहला तो इनके पॉइंट इह है कि यह मानते हैं कि जह प्रकारियाटने हैं इसमें कोई भी समाजिश्ञा असे प्रकारियात्मक एक्ता पाई जाती है। अब एक प्रकारियात्मक एक्ता की बात है वो सब्सार करता है स्माज यह यहां मतलब है वो यह है कि तरह के सिक आदश कंड़ी तो हिए है। या इसको कह सकते हैं कि conceptual, ये abstraction है, केवल एक आदर्श की स्थिती है। लेकिन जो समाज जितना इस आदर्श के पास होता है, उस समाज में उतना ही आराजकता कम होती है। जो समाज इससे जितना दूर जाएगा उसमें अरजकता की स्थिति उतनी ही जादा हम देखते हैं तो यहां पर यह जो प्रकार की बात करते हैं वो यही करते हैं कोई भी समाज हो उसमें जो प्रकार है वो समाज की वस्ता को बना रखने के लिए काम करते हैं कि पार अब संघस्टक्रण की सित्य में क्वेर्थ काम distint अन्युज ऑ nylon को जो कि उसान ग्रकारें सामाल जो कान संथान कार्षा कोई करें तो अब चीज और प्रैशन की कार्य और प्रकारिय अर्थ क्या क्या अनतर है आप देखेगा जो कार्य जो होता है वो किसी समाज की वस्ता को बनाय रखने के लिए भी हो सकता है और समाज की वस्ता को खराब करने के लिए भी हो सकता है लेकिन जब हम प्रकारी के बात करते हैं तो केवल उसमें वो कारे आते हैं जो कि समाज की व्यस्ता को बनाये रखने के लिए ही करते हैं प्रकारी का मतलब है कि किसी भी तरके से वो केवल उसकी व्यस्ता को बनाये रखने के लिए ही काम करता है इसके लिए कोई भी निगेशन, कोई भी निगेटिव चीज इसमें नहीं आती, क्योंकि वो समाज द्वारा, क्योंकि इसमें समाज को मत देते हैं, खोल को मत देते हैं, अच्छा, दूसरी चीज इनके एक और आती है, वो यह कहते हैं कि जो अंग हैं, वो जो है, वो काम करते है समस्टी के लिए टोटालिटी के लिए पार्ट काम करते हैं टोटालिटी के लिए शरीर काम करता है शरीर के विवस्था के लिए और समाज के अगर हम शरीर की कुल तुलना अगर हम करें पूरे समाज की तो शरीर के विविन प्रकार की जो ऑर्गंस हैं वो काम करते हैं समाज के लिए तो जो भी कार होगा वेस्टी का यानि एक alcoholic का वो काम तोका to Donutty के लिए उसके अलाबा उसका कोई अस्तित्फ नहीं आई पो जो की काम करेगा के तो समाज की वज़ता को वना हि को और करता है aurka को काम हमेशा ब tenantbacks जो की उचित भी हो और जो की आवश्यक भी हो उचित का मतलब यहां पर यह है कि जो परियावरण के अनकूल भी हो ऐसी कोई चीज ना हो जो आज तो हमारे लिए यूसफुल है लेकिन आने वाले समय में जब हम उसको कभी देखें या समझें उस परियाम को देखें तो लगा जो आवशक्ताई थी वह पूरी हुई देश की और बाहर भी उसका जो है निर्यात किया गया लेकिन एक समय विशेश में कुछ दश्कों तक तो ठीक है उसके बाद इससीती क्या आई उसके बाद इससीती यह आई कि हमें समझे में आया कि हमारी जो भूमी है वो बंजर हो और उर्वरा शक्ति कतम होने के साथ सथ जो भूमी जल है वो भी प्रिदुशित हो गया है और वहां पर जब बंजर भूमी हो गई तो वहां कुछ संभव नहीं था और आप देख रहा होंगे हम पुना किस के तरफ जा रहे हैं जा भी खेटी के तरफ जा रहे हैं तो वह ज प्रकार के वह जो जो समाज की विस्था को बनाए रखने के लिए काम करती है यानि पर्यावरण के लिए भी अन्कूल हो और विवस्था के लिए वह उची तो तभी वह कहलाएगी प्रकारे इसके बाद अगर रम एक और इनकी चीज़ते कि जब भी हमें समझना होगा इनक समाज की संग्रचना की संदर में इसलिए प्रकारवत को हम देखते हैं कि समाजिक संग्रचनात्मक प्रकारवत कहलता है क्योंकि समाज की संग्रचना की संदर में समझते हैं वो यह कहते हैं कि माली जे अभी कोई एक पढ़ने-पढ़ने का काम हो रहा है छोटी सी एक जेगे क तो जो भी काम है वह चोटी से लिखे बड़े सूत्रों बंद्यों वहीं होते हैं उसको ध्यान मेरे सारी चीजह उसके अकॉर्डन चलती है और यह इसलिए जब भी हम करें। जब भी समाज के समस्या, जब भी समाज के प्रकार, हमें किवन लक्ष और साधन को ही नहीं देखना चाहिए संदद में, हमें लक्ष और साधन के अतरिक्त, हमें ये देखना चाहिए, वो चीज कितना फंक्शन कर रही है उस सुसाइटी के लिए, अगर उस सुसाइटी के लि कुरा टोटालिटी को यूगदान हो और यहां पर एक चीज और आती है कि जब आप इनके प्रकारवाद को देखे तो यह समझ में आता है कि आंश का टोटालिटी के पर यह फोकस कर रहे हैं इनका एक व्यक्ति का जो या इकाहियों का समाज के लिए यूगदान तो कर रहे हैं लेकिन वह कहीं पर भी व्यक्तिगत स्वतंता यहां नहीं आती है यहां व्यक्तिगत स्वतंता का हनन भी इस्त्रिय इनका सिध्धात महीं बन जाता है यह क्योंकि यह सारा का सारा ध्यान समस्टी टोटालिटी समाज इसको महत्व देते हैं आंश व्यस्टी अंग पार्ट इसको महत्व नहीं देतें, क्योंकि जो भी काम करता है, वो टोटालिटी के लिए काम करता है गो इसी के साथ, अगर वह मै 지n accord को देखे, तो आप को ismaj में मही आए हैं, इनो कि मे some इन और विक्ति गौत का जहां हनं की बात कर रहे हैं उसको वो आगे लेके आती इसकी जो ये कमी है उसको आगे लेके आते हैं और आगे कैसे लाते हैं वो ये कहते हैं अच्छा इनके सद्धान को जो है सांस्कृतिक प्रकारवाद क्या लाता है अब सांस्कृतिक प्रकारवाद को समझने से पहले हमें दो तीन चीज़े समझने पढ़ेंगी पहली चीज तो यह कि संस्कृति क्या है जब हम संस्कृति को समझेंगे तब ही इनके सिधान को बेतर तरीकी से हम समझ पाएंगे संस्कृति क्या है जो प्रकृतिक पर्यावरण के अत्रिक जिस चीज का भी निर्मान मुनुष्ण ने किया है वो सारी के सारी चीज संस्किति के अंतर कहता आती है और इस अधार पर संस्किति दो प्रकार की हो जाती है एक होती बहुतिक एक होती अबहुतिक संस्किति क्या जिससे आप देख सक कि प्राकारवाद की तो इनका ये कहना है कि कि संस्किति की पृतेक तथ एक बूसरी के साथ जुड़े होते है और वो cancel मैं इतना समंझजस होता है कि अगर किसी एक में हम बदलाब करे तो इसका असर किसी दूसरी अगर अभातिक संस्किति में बदलाब करेंगे तो बहुतिक संस्किति पड़ेगा और बहुतिक संस्किति में करेंगे तो अभातिक संस्किति में पड़ेगा और बहुतिक में करेंगे तो अभातिक में भी पड़ेगा और अभातिक का करेंगे तो अभातिक में अभातिक में इस बंतें के इसी लिए हैं कि दूसरे के साथ विवस्थ तरके से बढ़े होते हैं इनके डिजाइन जो सिमाज में जो एक का सरकी कि जुछ गारा सीमेंट सभी के पास होता है लेकिन सब के मकान अलक बनते हैं कि वहीं परिवार है वही विवा है वही राजदिति के ववस्ता है संस्कृति फो Zac लेकिन उसका जो रूप होता है अलग अलग होता है कि उसकी अवश्चक्ताक कृफ्त है जैसे भावलिक अवश्यकत एक में बदलाव दूसरे में हो रहा है तो संस्कृति बहुत महत्वपुन हो गई इसमें क्या है कि इनका प्रकार वाद है वह कहता है कि अगर हम किसी एक अंश में बदलाव करते हैं यानि व्यस्टी जो है वह समस्टी के लिए भी काम करता है व्यस्टी जो है वह खुद के ल अगर जो शरीर का जो kidney है, heart है, काम करें, शरीर के विवस्था को बना रखने के लिए, साथ साथ ये क्या करें, खुद के विवस्था को बना रखने के लिए काम करें, अगर शैक्चनी के विवस्था समाज के विवस्था को बना रखने के लिए काम कर रही है, आर्थिक विव और तो इसलिए इनका हिए ह्मात्विया आता है कि अदर व्यक्ति के लिए उसके लिए भी काम कर रहा है यहां पर इन्होंने जो व्यक्तिगत लिबर्टी की जो चीजे थी उसको पुना वापस किया है और इन्होंने कहा कि संस्किती का प्रतेक तत्व जब मनुष्य के लिए उपियोगी होगा जो वही जीफित रहेगा जो उपियोगी नहीं हो जीफित नहीं रहेगा और वहीं के संस्किती की मानुटता ही है और इन्होंने इसको यह पूरा करते हैं अगर पूरा नहीं करते तो इसके कोई उपयोगिता नहीं रती वह अपने आप समाप्त हो जाता है जैसे कंपोनेंट में अगर हम जो आवशक्ता है उसकी क्या क्या है बोजन प्रजिनन सारीरिक शुरक्षा सुख गती ब्रिद्धी और स्वास इन्हीं साथ चीजों पर ही हर चीज डिपेंड करत है अगर संस्किति का प्रतेक तत्व अगर इसके अवशक्ता की पूर्थी करता है जहां भौतिक हो अभौतिक हो तब ही वह जीवत रहेगा अगर वह नहीं करता है वह समाच के लिए उपयोगी नहीं है तो अपने आप चली जाएगी वह कभी ठैरेगी अच्छा इन्हों न क्धिस्ट में करते हैं तो इसमें यह नहीं कहा है और जानते अबजर्वेशन की कई धिया हैं उसमें आप i participate कर भी करके भी बन सकते हैं कभी उसमें पहचांद स्पाके और कभी पहचान बताके तो सहभागी अवलोकन का जो महत्व है इसमें बहुत ज़्यादा है इसमें जो है सहभागी अवलोकन और तुल्नात्मक रूप से जब हम compare करके जब study करते हैं तो हम real चीज को हम जान पते हैं समाज की जो संग्रचना उसको जान पते हैं अगर हम किसी एक छेत्र विशेश में जाएं और अगर हम दूर से बैठके किसी को अगर देखें कहीं आरे यहां तो बहुपती विवाह है यह तो बड़ी खराब विवस्ता है यह बहुपत्नी विवाह है जिस भी tribes में हैं क्योंकि दोनों की चाहे रेटली ब्राउन हो और चा अगर हमें दूर से बैठके किसी चीज को तो हम नहीं समझ पाएंगे जब वहां पर उसके पार्ट बन जाते हैं तब हमको इसको समझ में आती है और यह जो इनकी टैक्नीक है वो किसी भी समस्य के वास्तविक निशकर्ष के लिए बड़ी इंपॉर्टन है अगर अगर आप जाएं किसी जेलों का अध्यान करने के लिए आप अगर जाते हैं जेल में जाएं और आप किसी से इंटर्व्यू लेके चले आएं कि कैदियों से या वहां के जेलर से तो रियल चीज पार्ट उसके पाड़ा करें जैसे निश्कर्ष गया है और अपनी पहचान चुपा कि आप गया वहां पर एक खुद आप कैदी बन जाएं और कैदी बनने के बाद अब अगर आप रियल सिचुएशन दिखेंगे कि कैदियों की क्या सिती है, जेलर की क्या सिती है, महां पर क्या प्रिस्टा चार है और क्या पॉस्टिव चीज है, तो इसका रियल जो चीज है वो अंदर निकल के तब आता है कि जह हम उसके अवलोकन, जह हम करते हैं, उसके पार्ट बन जाते हैं, अब यह पहचान चुपा के, अगर आपकी रेस एक ही है, तब तो आप पहचान सुपा सकते हो, लेकिन अगर आपकी प्रजाती ही अलग है, तो आप शारी बन निता के वज़े से आप उसको नहीं कर सकते हैं, तब आप observation केवल कैसे करेंगे, अपने पहचान को बता के करेंगे, तो यह जो चीजे हैं, वो इसके आधार में हम इतना कह सकते हैं, कि मैलनोवस की अपने आपको anthropologist कहला ना पसंद करते हैं, क्योंकि संस्कृति के संदर्में अर्चीज को बताते हैं, व्यक्तिगत चीजों को यह वापस करते हैं, इसलिए इनका प्रकारवाद है, वो व्यक् संदर्में समझाते हैं, इसलिए उनका प्रकारवाद होगा, वो संग्रशनात्मक प्रकारवाद होगा, यहां पर जो है मौलिक अवर्शक्ताओं की बात, जहां मैलनोवस की करते हैं, वहां रेटली ब्राउम ने आपके इस अधिकारों की या आपकी स्वतनता की कोई बात ह हैं, उसको हम कंप्लीट करने की कोशिश करें, थैंक यू